Welcome to Sumayya English Primary School, Stand at first, Subject English. In English Subject, we will start Unit 5, Lesson No. 2, Shyam's Horse Cart. And Textbook Page No. is 54. So, आज इस Lesson में हम क्या पढ़ेंगे? Shyam's Horse Cart. What do you mean by Horse Cart? Horse Cart means what? Ghoda Ghaadi. किसकी घोड़ा गाड़ी? Shyam की. Okay? So, देखते हैं, Lesson में क्या है? Shyam started in his Horse Cart to go to the fair on the way. Madhu and Meera said, Can we come? Oh, yes. Say, Shyam. Okay? So, students, इस Lesson में एक लड़का होता है. उसका नाम क्या है? Shyam. Okay? Then, उसके बास क्या होती है? एक Horse Cart. Horse Cart हम किसे बोलते हैं? घोड़ा गाड़ी को. ठीक है? हम English में क्या बोलते हैं? Horse Cart. So, शाम के पास जो घोड़ा गाड़ी होती है, वो start करता है घोड़ा गाड़ी को कहां पे लेकर जाने के लिए? Fair में. Okay? What do you mean by fair? Fair means what? Mela. Okay? जिसको हम fair कहते हैं English में. You know, मेले में क्या होता है? बहुत सारे जूले होते हैं बच्चों के लिए. है ना? बच्चों और बड़ों को लिए बहुत सारे जूले होते हैं. बहुत सारे टॉइश शॉप्स होते हैं. गेम्स शॉप्स होते हैं. स्वीट शॉप होते हैं आप कभी तो विजिट किये होगे फैर में, मेले में अपने पैरेंट्स के साथ इसी तरह शाम कहा जाता है फैर में जाता है अपने हॉर्स काट के साथ अन दे वे मधू इन मीरा सेट जैसे ही वो फैर के लिए जाता है तो रास्ते में उसे दो गर्ल्स मिलती है एक का नाम क्या रहता है मधू एन एक का नाम क्या रहता है मीरा मधू एन मीरा क्या बोलते हैं शाम को शाम क्या हम आ सकते हैं तुमारे साथ फैर में सो शाम क्या कहता है या पे ओ यस सेट शाम जैसी वो दो लड़किया पूछती हैं शाम को कि हम तुम्हारे साथ चले मेले में, फैर में तो शाम क्या बोलते हैं? हाँ, जरूर, क्यों नहीं? चलो मेरे साथ ऐसा बोलकर शाम मधु और मीरा को फैर में लेकर जाता है अब आगे देखते क्या होता है मधु और मीरा शाम के साथ गोड़ा गाड़ी में बैठ जाते हैं ओके? शाम, मधु और मीरा एक साथ फैर में जाते हैं ओके? देन, दे डॉग साथ देम ये आज़्ट, कैन आई कम? ओ येस, सेट शाम देन, रास्ते में उनको आगे कौन मिलता है? शाम को डॉग ओके? डॉग क्या पुछता है? कैन आई कम? क्या मैं आ सकता हूँ तुमारे साथ फैर में? सो शाम क्या बोलता है? ओ येस, शाम उसको भी अपने हॉर्स काट में ले लेता है ओके? देन, दे वर गोईंग थूरू दी फील्स दी पिकॉक saw them and asked Can I come to the fair? ओ येस, सीट, शाम देन, आगे चलने के बाद रास्ते में उनको कौन मिलता है? पिकॉक पिकॉक हम किसको बोलते है? मोर को यहाँ पे देखो पिच्चर में दिख रहा है आप लोग को पिकॉक So, पिकॉक क्या बोलता है? शाम को कि शाम कै मैं भी तुमारे साथ आ सकता हूँ फैर में So, शाम उसको भी क्या करता है? बिठा लेता है अपने साथ होर्स काट में पिकॉक को Then, when they were crossing the river the frog asked Can I come to the fair? Oh, yes, said all of them Then, in the last कौन मिलता है उनको एक frog एक मेंड़क मिलता है कभी मिलता है जब वो river क्रॉस करते है ओके तब बीच में कौन पुछता है उनको? फ्रॉग Can I come to the fair? So, शाम के साथ जितने जन होते हैं मदू, मीरा, डॉग and पिकॉक वो सब मिलकर क्या बोलते हैं? Yes, आओ हम साथ में चलते हैं So, शाम सेट Come and sit near me शाम फ्रॉग को क्या बोलता है? फ्रॉग Come and sit near me मेरे नजदीक बैठो Okay? Then वो क्या, सब क्या करते हैं? एक साथ होर्स काट में बैठ जाते हैं और फैर के लिए निकल पड़ते हैं Then They saw the fair from a distance The peacock was so happy It spread its furthers and started dancing रास्ते में चलते चलते उनको कुछ डिस्टेंस कुछ दूर से ही मेला नज़र आता है फैर नज़र आता है So, पिकॉक फैर को देखके बहुत जादा खुश हो जाता है बहुत जादा हैपी हो जाता है पिकॉक पिकॉक मोर वो मेले को देखके इतना हैपी इतना खुश हो जाता है कि वो अपने जो भी पंक होते हैं वो सारे खोल देता है पिकॉक खुशी से और डान्स करने लगता है होर्स काट में घोडा गाडी में है ना Then उसके अबाद But one feather touched the dog's ear He sprang up and barked loudly Then जैसे ही पिकॉक अपने फेदर्स अपने पंकों को खोलता है खुशी से वैसे ही उसमें से उसका एक पंक डॉक के कान में लग जाता है टच हो जाता है किसके कान में डॉक के ओके So डॉक क्या करता है He sprang up and barked loudly जैसे ही डॉक के कान में मोर का पंक लगता है वैसे ही डॉक क्या करता है उचल पड़ता है ठीक है एकदम जम करता है होस काट में और क्या करता है बाग करना शुरू हो जाता है भॉकना शुरू हो जाता है बहुत जोर जोर से जैसे ही डॉक जोर से भॉकता है वैसे ही जो होर्स काट में मधू जो गल होती है वो क्या हो जाती है डर जाती है उसके भॉकने से कौन डरती है मधू देन मीरा भी डर कर किस पे गिरती है फ्रॉक पे डॉक के बाग करने से जो मधू गल होती है वो क्या होती है डर जाती है उसकी आवाज सुनकर किसकी डॉक की जैसे वो भौकता है frightened means what? डरना ओके देन मीरा fell on the frog मीरा भी क्या कहती एकदम डर कर है ना frog के ओपर गिर जाती है the frog fell on the horse then frog क्या होता है? वो भी किस पे गिरता है? horse पे the horse was so frightened that he ran helter-skelter then frog horse पे गिरने के बाद जो horse होता है घोड़ा होता है वो भी बहुत ज़ादा डर जाता है कि मेरे पे कौन गिर गया? ऐसा ठीक है? then फिर वो कैसे भागने लगता है? horse, helter, skelter कही भी भागने लगता है एकदम straight नहीं चलता डर कर हम कैसे? कहीं भी जाते हैं वैसे ही horse भी डर कर कहीं भी चले जाता है sham fell off then madhu and mira also fell off one by one all of them fell off then जैसे ही घोड़ा यहाँ वहाँ भागने लगता है तो श्याम नीचे गिर जाता है घोड़ा गाड़ी से then उसके बाद madhu, mira और सबजन एक एक करके सबजन घोड़ा गाड़ी से गिरते जाते हैं क्यों क्यों गिरते हैं? क्योंकि जो घोड़ा होता है वो बहुत जादा डर कर यहाँ वहाँ भागने लगता है then the horse kept running and stopped when it reached near the fair सबकी गिरने के बाद horse ऐसे ही भागते रहता है और एक जगा रुख जाता है कहाँ पर रुखता है? फैर के नजदीक, मेले के नजदीक जाकर घोड़ा रुख जाता है then sham, madhu, mira, the dog, the peacock and the frog were all panting when they reached sham, madhu, mira, dog, peacock and frog जो भी यह सब जो horse cart पे बैठे हुए होते हैं जो अचानक से गिर जाते हैं वो लोग क्या करते हैं? सब जन हाफते हुए पहुचते हैं किसके पास पहुचते हैं? घोड़े के पास ठीक है? Till then the horse became quiet and relaxed जब तक horse क्या हो जाता है? एकदम चुप हो जाता है और relax होने लगता है ठीक है? उसका डर निकल जाता है तब तक इन दी इवनिंग दे रिटन हैपिली इन दी होर्स काट and then जैसे ही वो फैर पहुचते हैं वो सब वहाँ पे मेले में घुमते हैं then इवनिंग में आते समय वो सब खुशी-खुशी घोड़े गाड़े में आते हैं ओके? So students हमारा chapter यहीं पे end होता है Shams horse card ओके? So आप सब को read करना है अच्छे से ये lesson को I hope you all understand this chapter Thank you